हेलो दोस्तो, स्वागत है आपका हमारे अपने चैनल नुमान मेडिसिन में और मैं हूँ आपका दोस्त DRX शाहब उद्दीन, फार्मसिस्ट और मेडिसिन कंसल्टेंट और आप देख रहे हैं नुमान मेडिसिन तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे RGPREG, sachet के बारे में इस sachet की पूरी information, detail में देंगे इसके अंदर क्या composition होता है कैसे ये काम करता है क्या इसका uses होता, मतलब कहां इसको इसको इस्तिमाल किया जाता है कौन-कौन इसको नहीं ले सकता है क्या side effect होते हैं और कैसे इसको लेना होता है तो सब कुछ detail में बात करेंगे आप वीडियो को आखिर तक देखें अगर आप आखिर तक नहीं देखेंगे तो आपको half knowledge मिलेगी और half knowledge आपको नुक्षान दे सकती है तो इसलिए किसी भी चीज की अगर knowledge लेनी है तो उसकी पूरी knowledge लेनी चाहिए तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं वीडियो के दरफ तो आटजी पर एक sachet ये जो होता है एक sachet होता है तो इसके अंदर जो है granules होते हैं ये granules की form में होता है powder form में नहीं होता है granules form में होता है और granules छोड़े-छोड़े से टुकड़े से होते हैं आप डिस्पले पर देख सकते हैं छोड़े-छोड़े से छोड़े-छोड़े से होते हैं इसको जो बनाया है वो mankind pharmaceutical company ने इसको manufacture किया है बनाया है और दोस्तों ये sugar free होता है इसकी MRP की बात करें तो इसकी ये जो मिल जाता है 45 रुपे यानि 45 रुपे में एक sachet मिलता है अब बात करते हैं इसके composition की इसके अंदर क्या salt होता है तो इसके अंदर होता है L-Arginine और Amino Acid इसके लाबा इसमें होता है Proanthosyanidine Proanthosyanidine जो है ये polyphenols होते हैं जो की एक plant से मिलते हैं और उन plant का नाम जो होता है वो होता है Cranberry, Blueberry और Grap Seed ये इन से मिलता है दोस्तों अब बात करते हैं इसके uses की तो इसका जो use होता है वो होता है immunity को strong करने में यहनि कि immunity को boost करने में आपको कब बार बार आप बिमार रहते हैं तो बहुत जो बज़ा होती है वो होती है आपकी immunity strong नहीं होना तो आपकी जब immunity strong हो जाती है तो आप बार बार बिमार नहीं पढ़ते हैं तो यह उसी चीज का काम करता है यह आपकी immunity को बढ़ाता है और आपको रोगों से लड़ने की छमता देता है इसके लाबा ये एक antioxidant भी होता है तो ये आपकी skin को आपके hair को आपके heart इन सब चीजों पर अच्छा काम करता है antioxidant जो होता है तो उसमें भी ये काफी useful होता है इसके लाबा HB को maintain रखने मतलब hemoglobin जो होता है उसको भी maintain रखने में इसका इस्तिमाल होता है BP को control रखने में भी इस sachet को दिया जाता है इसके लाबा acidity जो होती है gas उसको भी maintain रखने के लिए इस sachet को दिया जाता है इसके लाबा इसको pregnancy में fetus के development के लिए इस sachet को दिया जाता है और uterus में पानी की मात्रा को बढ़ाने के लिए भी इस सेट को दिया जाता है तो ये इसको इन इन फायदों के लिए इस्तेमाल किया जाता है अब बात करते हैं इसके mode of action की mechanism of action की तो ये क्या करता है ये जो है free radicals को remove कराता है आपकी body के अंदर से आपके शरीर के अंदर से जो की आपकी body के लिए harmful होते हैं dangerous होते हैं तो उन radicals को remove करा जाता आपकी body से और al-arginine जो होता है वो क्या करता है वो relax करता blood vessels को जो की powerful antioxidant होता है और आपकी skin की cells जो होती है उनको youthful बनाता है उनको अच्छा बनाता है proanthosinadine जो होता है ये क्या करता है ये जो protect करता है यह प्रोटेक्ट करता है यू भी raise से मतलब ultra valid जो raise आती है सूरे से जो nिकलती है तो उनसे protect करता है जो की हमारे damage होने से बचाता है skin को और improvement कराता है flexibility को joint के अंदर जो flexibility होती है उसको improve कराता है तो ये दोस्तों इसके काम करने का तरीका होता है अब बात करते हैं इसके contraindication की मतलब कौन-कौन इसको नहीं ले सकता किस-किस में ये contraindicated है तो ऐसे वैक्ति जिनके अंदर vitamin V की कमी है lack of vitamin V है तो वो इस दबा को सेचेट को ना लें इसके लावा BP किसी का low है तो वो भी सेचेट को ना ले kidney disease है किसी को तो वो भी सेचेट को ना ले ऐसे लोग अगर लेते हैं तो अपने doctor के सला जरूर ले लें वीडियो को देखकर self treatment ना गरें हमारी वीडियो जो सिर्फ जानकारी purpose के लिए बनाई जाती है अब बात करते हैं side effect की इसके तो इसके side effect में आपको irritation हो सकती है आपको एकदम से गुस्चा सा आने लगता है आप गुस्चे में रहेंगे इसके side effect में आता है इसके लावा sleeping pattern जो है इसके अलावा भी अगर आपको कोई और side effect डिखता है तो आप अपने doctor से संपर्क करें उनको बताएं अब बात करते हैं इसके dose की तो इसकी dose होती है वैसे तो हर दबा की dose जो है वोई depend करती है पेसेंट की age, weight, severity इन सब चीजों भी depend करती है तो इसकी dose होती है जनरली एक sachet जो है वो half cup बाटर में मतलब आदा काप पानी में मिला कर दिया जाता है एक sachet और यह continue 30 दिन तक लिया जाता है यह उससे ज़्यादा दिन तक भी लिया जा सकता है वो आपकी cbrt पेडिबेंट करता है तो यह दोस्तों हमने आपको आर्ट जी प्रैक सेचेट के बारे में पूरी जानकारी दी है आई होब आपको वीडियो पसंद आई होगी पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो को लाइक कर दें ज़्यादा शेयर कर दें ताकि सबी लोगों को इस दबा के बारे में पूरी नॉलिज मिल सके तो चलिए दोस्तों मिलते हैं कल फिर एक नई वीडियो एक नई जानकारी के साथ थैंक यू